प्यारे विद्यार्थियों, कक्षा आठ्वी में हिंदी कालाइश में आपका स्वागत है आज हम पढ़ेंगे आपकी पुरक पाठी पुस्ता पुस्तिका भारत की खोच इसका हम पाच्वा अध्याय पढ़ रहे हैं जिसका नाम है नई समस्याय इसके अंतरगत आच्वा भाग पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है समन्मवय और मिली चुली संस्रुति का विकास कबीर गुरु नानक और अमीर खुसरू भारत पर मुस्लिम आकरमण की या भारत में मुस्लिम युक की बात करना गलत और ब्रामक है इसलाम ने भारत पर आकरमण नहीं किया वह भारत में कुछ सदियों के बाद आया आकरमण तुर्क को अर्थत मैमूत ने किया था अफकानों ने किया था और उसके बाद तुर्क मंगूल या मुगल आकरमण हुआ इन में से बात के दो आकरमण महतुपून थे अब यहाँ पे नहरूजी कह रहे हैं कि भारत पर मुस्लिमों ने आकरमन कभी नहीं किया भारत पर अगर हम मुस्लिम युग की बात करें तो वो बिलकुल ही गलत होगा, ब्रामक होगा, ब्रामक अर्था, ब्रम फैलाने वाला है इसलाम ने भारत पर कभी हमला नहीं किया भारत आने में इसलाम को कहीं सदिया लग गई आकरमन्ट तो किस ने किया तुर्कों ने किया तुर्क में हम देख चुके हैं महमूद गसनवी के बारे में हम पढ़ चुके हैं जो अफगान से आया था उसने भारत पर हमिला किया था तो यहाँ पर क्या कह रहे है नहरू जी कि आकरमन तुरकों के द्वारा किया गया अफगानों के द्वारा किया गया उसके बाद तुरक मंगोलों ने इस पर आकरमन किया अफकानों को हम भारत का सीमावर्ती समधाय कह सकते हैं जो भारत के लिए पुरी तरह अजनबी भी नहीं माने जा सकते उनके राजनिदिक शासन के काल को हिंद अफकान युग कहना चाहिए मुगल भारत के लिए बाहर के और अजनबी लोग थे फिर भी वे भारती धाचे में बड़ी तेजी से समा गए और उन्होंने हिंद मुगल युग की शुरुआत की तो अफकानों को हम क्या कह सकते हैं सीमावर्ती समुधाय कह सकते हैं क्योंकि वह भारत की सीमा से लगे हुए थे वे भारत के लिए अजनबी नहीं थे भारत उन्हें अच्छी तरह से जानता था क्योंकि अफकानों की तरह से आक्रमन भी होते रहे थे कई हमले हुए थे अफकानी शासकों के साथ वहां के कई लोग यहां पर आकर रहने लगे थे उनकी राजनितिक शासन के काल को हिंद अफकान युग कहना चाहिए कही न कई हिंदू और अफकानी आपस में उनका मेल जोल हो गया था उनकी संस्क्रतियां मेल खाने लगी थी उनका राजनितिक जो तरीका था तोड़ तरीका वो भी मिला जुलासा हो गया था मुगल भारत के लिए बाहर के और रजनबी लोग थे फिर भी वे भारतिय धाचे में पड़ी तेजी से समा गये और उन्होंने हिंद मुगल युगों की शुरुआत की तो अफ़कान और मुगल लोग भारत में आकर यहां के धाचे में धल गए थे अफ़कान शासक और जो लोग उनके साथ आये थे वे भी भारत में समा गये उनके परिवारों का पूरी तरह भारतिय करण हो गया भारत को वे अपना घर और बाकी सारी दुनिया को विदेश मानने लगे राजनितिक जगडों के बावजूद उन्हें सामाने तह इसी रूप में स्विकार कर लिया गया और राजपुत राजाओं में से भी बहुतों ने उन्हें अपना अधिराज मान लिया पर कुछ ऐसे राजपुत सरदार थे जिन्होंने उनकी अधिनता अस्विकार कर दी और भयंकर चगड़े हुए दिल्ली के प्रसिद्ध सुल्तान फिरोश शाह की मा हिंदु ही थी तो अब जैसा कि मैंने बताया पहले भी कि अफकान शासक जब भारत आए तो उनके साथ वहां की लोग भी आए वे भारत में पूरी तरह से रम गए उनके परिवारों का भारते करण हो गया वे भारत को पसंद करने लगे यहां के लोगों को उन्होंने अपना लिया भारत को वे अपना घर मानने लगे और दूसरी दुनिया बाकी बच्ची दुनिया जो थी उनके लिए विदेशी वन गई राजनितिक जगडे तो होते ही रहे उसके बाव जोद उसके बाद भी सामाने तहर इसी रूप में उन्होंने भारत को स्विकार कर लिया और राजपूत राजा जो थे उनको भी बहुतोंने अपना राजा मान लिया पर कुछ ऐसे राजपूत सरदार थे जिन्होंने उनकी अधिन्ता स्विकार अस्विकार कर दी पुछ राजपूत सरदार थे जो अफकानों को अपना शासक मानने के लिए तैयार नहीं थे उनके विरोधी थे और इसलिए काफी छगडे भी हुए भैंकर युद हुए घमा थी यही इस्तिती गया सुद्दीन तुगलक की थी अफगानी तुर्की और हिंदु सामनतों के बीच विवा होते तो थे पर आम तुर पर नहीं दक्षेण में गुलबर्ग के मुस्लिम शासक ने विजय नगर की हिंदु राच कुमारी से बहुत धुमधाम से विवा किया था अब यह गया सुद्दीन तुगलक है जिसकी मा जो थी वह भी हिंदु थी तो अफगानी तुर्की और हिंदु सामनतों के बीच में विवा हुआ करते थे पर यहां बहुत कम होदा हुआ करता था बहुत आम बात नहीं थी दक्षेण में गुलबर्ग के मुस्लिम शासक ने भी एक हिंदु राजकुमारी जो वीजे नगर की राजकुमारी थी उससे विवाह किया था इस दोर में कुशल प्रिशासन का विकास हुआ और यातायात के साधनों में विशेश रूप से सुधार हुआ मुख्य तह सैनिक कारणों से सरकार अब और अधिक केंद्री कृत हो गई गो कि उसने इस बात का ध्यान रखा कि स्थानिय रिती रिवाजों में हस्तक्षेप न करे शेशा जिसने मुगल काल के आरंब में हस्तक्षेप किया था अफकान शासकों में सबसे योग्य था अब यहां पर बताया गया है कि जो प्रशासन था वो बहुत ही जादा अच्छा हो गया था उसका विकास हुआ वह तेजी से आगे पड़ा यातायात के साधन जो थे उनमें भी सुधार हुआ और खास कारण था उनका सैनिकी करण के कारण सरकार अब और अधिक केंद्रिकृत हो गई थी यह जो प्रशासन था वहां अच्छा हो रहा था हाला कि उसने इस बात का ध्यान रखा कि स्थानिय जो रितिरिवाज हैं उनमें किसी भी तरह का मदलाब ना हो उनमें किसी भी तरह का हसक शेप न हो, किसी भी प्रकार की तखला अंदाजी ना करे अब अफकान शासकों में सबसे श्रेष्ट शासक जो था, सबसे योग की शासक जो था, वह था शेर शाह सूरी उसने ऐसी माल गुजारी विवस्था की निव डाली, जिसका आगे चलकर अगपर ने विकास किया अगपर के प्रसित्थ, राजस्व मंत्री, तोडर मलकी इंवति, पहले शेर शाह नहीं की थे हिंदों की क्षमता का अफकान शासक अधिकाधिक उप्योग करते गए अब ये जो शासक है, जिसका नाम है शेर शाह सूरी, वह सबसे अच्छे शासक, योगी शासक थे उस समय के उसने एक नई विवस्था की शुरुआत की माल गुजारी विवस्था, जिसका अकपर ने भी आगे चलकर इस्तेमाल किया उसको और आगे बढ़ाया उसमें प्रगती की अकपर का जो प्रसित राजस्वमांत्री था तोडरमल उसका नियुक्ती जो थी उसकी नियुक्ती जो थी वह भी शेर शाह सूरी नहीं की थी और ये जो अफ़कान शाह सकते ये हिंदूओं की जो ख्षमता है उनकी जो योगिता है उसका अधिक से अधिक इस्तेमाल करना जानती थे भारत और हिंदू धर्म पर अफ़कानों की विजय का दोहरा असर पड़ा ततकाल प्रभाव यह पड़ा कि लोग अफ़कान शाहसन में पढ़ने वाले क्षेत्रों से दूर भाग कर दक्षिन की ओर चले गए जो बचे रहे उन्होंने विदेशी तौर तरीकों और प्रभावों से अपने को बचाने के लिए वाण व्यवस्था को और कठोर बना दिया दूसरी और विचारों और जीवन दोनों में इस विदेशी ढंग की और धीरे धीरे लोगों का रुझान पैदा होने लगा परिणाम तहव समन्वय अपने आप रूप लेने लगा वास्तुकला की नई शैलिया उजी खाना पहनना बदल गया और जीवन अनेक रुपों में प्रभावित हुआ यह समन्वय संगीत में विशेश रूप से दिखाई पड़ा भारत की प्राचीन शास्त्री पद्धती का अनुसरण करते हुए उसने कई दिशाओं में विकास किया अब भारत और हिंदु धर्मों पर अफकान जो विजय किये जा रहे थे भारत पर उसका कहीं न कहीं असर दिखाई देने लगा था ततकाल यहने तुरंत प्रभाओं क्या पड़ा कि लोग अफकान शासन में पढ़ने वाले क्षेत्रों से दूर भाग कर दक्षिन की ओर चले गए यहने दक्षिन में अफ़कानियों का शासन नहीं था तो जो अफ़कान शासन था उससे लोग भाग कर दक्षिन की और जा रहे थे जो नहीं जा पाए उन्होंने विदेशी तौर तरिकों और प्रभाव से अपने आपको दूर रखने के लिए पचाने के लिए वर्ण विवस्था को और जादा कठोर दड़ बना दिया दूसरी ओर विचारो और जीवन दोनों में इस विदेशी ढंग की और धीरे धीरे लोगों का रुझान पैदा होने लगा और लोग धीरे धीरे इसे अपनाने लगे इसका परिणाम क्या हुआ इसके फल स्वरुप समनवय अपने आप रूप लिने लगा समनवय ने दोनों की जो संस्कृतियां थी दोनों के जो तौर तरीके थे रहन सहन के ढंग थे वहां आपस में मेल खाने लगे एक दुसरे से मिलने चुलने लगे वास्तु कला की नई शैलियां उपजी खाना पहनना बदल गया लोगों के खान पान में लोगों की कला में संस्कृति में सब में बदलावाने लगा जीवन अनेक रुपों में प्रभावित हुआ जीवन जो था लोगों का रहन सहन, खान पान, पहनावा, कला, संस्कृती हर तरसे कहीं न कहीं उस पर असर हुआ यह समन्वय संगीत में विशेश रुप से दिखाई दिया जो संगीत था, जो कला थी, उसमें भी परिवर्तन हुआ भारत की प्राटीन शास्त्री पदती का अनुसरन करते हुए उसने कई दिशाओं में विकास किया तो शास्त्री जो पदती थी भारत की हमारी प्राटीन संस्कृती उसमें भी कहीं न कहीं बदलाव हुआ और विकास भी हुआ फार्सी भाषा दर्बार की सरकारी भाषा बन गई और फार्सी के बहुत से शब्द बोल चाल की भाषा में प्रवेश कर गए इसके साथ ही जन भाषाओं का भी विकास किया गया तो पहले जो भाषा थी दर्बार की भाषा सरकारी भाषा जो थी वो बदल गई और फार्सी भाषा दर्बार की सरकारी भाषा बन गई फार्सी के जो कई शब्द थे वो लोग बोल चाल की भाषा में रोच की भाषा में इस्तिमाल करने लगे और चो दूसरी जन भाषाइन थी, बोलचाल की भाषाइन थी, उनका भी विकास हुआ भारत में जन दुरुभाग के पुर्ण बातों में व्रधी हुई उन में एक पर्दा प्रता थी ऐसा क्यों हुआ? यह सपष्ट नहीं है पर भारत में परदा प्रथा का विकास मुगल काल में तब हुआ जब यहां हिंदूओं और मुसल्मानों दोनों में पद और आदर की निशानी समझा जाने लगा औरतों को अलग परदे में रखने की यह प्रथा उन इलाकों में उंचे वर्गों में विशेश रुप से फैली जहां मुसल्मानों का प्रभाव सबसे अधिक था यानि उस मथ्य और विशाल पूर्वी प्रदेश में जिसमें दिल्ली, संयुक्त प्रांत, राजपुताना, बिहार और बंगा लाते हैं लेकिन अजीब पात है कि पंजाब और सरहदी सूबे में जो मुख्यता मुसलिम इलाके थे पड़दे की प्रथा उतनी कड़ी नहीं थे तो यहाँ पे देखा हमने कि संस्कृती शैली जो थी वास्तुकला शैली लोगों का रहन सेंसब में अफकानों के आकरमन का असर दिखाई देने लगा एक तरह से विकास ही हुआ परंतु भारत में एक दूर्भागी पूर्ण जो बात होई वह क्या होई कि यहाँ पर परदा प्रथा की चलन शुरू हो गई परदा परधा में जो महिलाएं हैं वहाँ परदे में रहती हैं लोगों के सामने नहीं आती जिसे आदर और सम्मान की निशानी समझा जाता है तो ये क्यों हुआ ये परदा परधा का चलन कैसे आया या तो कुछ पष्ट नहीं है पर भारत में परदा प्रथा का विकास कब हुआ? मुगलकाल में और उसमें भी कब हुआ? जब हिंदू और मुसल्मान दोनों में इसे पद और आदर की निशानी समझा जाने लगा ओरतों को अलग परदे में रखने की यह प्रथा जो थी वहां बढ़ गई और उन इलाकों में उचे वर्गों में विशे शुप से फैली जहां पे मुसल्मानों की संख्या अधिक थी, मुसल्मानों का प्रभाव अधिक था तो ये एक शेत्र कौन से थे? माथ्य और विशाल पूर्वी प्रदेश जिन में कौन-कौन सा इलाका आता है दिल्ली, संयुक्त प्रांथ, राजपुताना, बिहार और बंगाल में परदा प्रथा का चलन बहुत अधिक बढ़ गया लेकिन पंजाब और सरहदी सुबा जो था वहाँ पर मुसलिम इलाके होते हुए भी परदा प्रथा की जो ये प्रथा थी, वहाँ बहुत जदा सक्ती से इसका पालन नहीं होता था, बहुत कड़ी नहीं थी तो यहाँ तक हमने देखा ये भाग, इसका जो शेश भाग है वहाँ हम पढ़ेंगे अगले का लांश में